हेलो दोस्तों, Yatharth Hindi education classes में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य के इम्पोर्टेंट प्रश्न। जैसा कि आप सभी को पता है कि इस चैनल पर आपको डेली मिलती है एक नई वीडियो जो कि हिंदी साहित्य के क्वेश्चन से संबंधित होती है और हिंदी टीजीटी पीजीटी के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट ये वीडियो रहती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। पहला प्रश्न है आज का, निम्न में से कौन सा कवि तार सप्तक में सम्मिलित नहीं है? आपको बताना है कि तार सप्तक तार सप्तक में जो कवि सम्मिलित नहीं है वह कौन है? ठीक है तो तार सप्तक जो है सात कवियों का एक सप्तक है, मतलब सात कवि इसमें, प्रत्येक सप्तक में सात कवि हैं। और आपको बताना है कि जो तार सप्तक है इसमें इनमें से कौन सा कवि है जो कि सम्मिलित नहीं है। ऑप्शन में है आपके लिए नेमीचंद जैन, गजानन माधव मुक्तिबोध, भारत भूषण अग्रवाल, हरिनारायण व्यास। राइट आंसर आपको बताना है इसका कि क्या होगा। तो इसके लिए राइट आंसर है Harinarayan Vyas, option D. Option D Harinarayan Vyas इसके लिए राइट आंसर है, यानी कि यह तार सप्तक में सम्मिलित कवि नहीं है। इसके अतिरिक्त जो अन्य कवि यहाँ दिए गए हैं जैसे नेमीचंद्र जैन हैं, गजानन माधव मुक्तिबोध है, भारत भूषण अग्रवाल है, ये तार सप्तक के कवि हैं। तो हरिनारायण व्यास तार सप्तक के कवि नहीं हैं, ये द्वितीय तार सप्तक के कवि हैं। ठीक है, ये कौन से तार सप्तक के हैं? द्वितीय तार सप्तक के। तो जो सबसे पहले तार सप्तक प्रकाशित हुआ उसे प्रथम तार सप्तक नहीं कहा जाता है, बल्कि उसे केवल तार सप्तक नाम से बुलाया जाता है और उसके बाद द्वितीय तार सप्तक कहा जाता है, फिर तृतीय तार सप्तक और फिर चतुर्थ तार सप्तक। तो जो प्रथम तार सप्तक, जो हरिनारायण व्यास हैं, ये द्वितीय तार सप्तक के कवि हैं और प्रथम तार सप्तक में जो सात कवि हैं उनमें से तीन कवि तो ये हैं नेमीचंद्र जैन, गजानन माधव मुक्तिबोध और भारत भूषण अग्रवाल, और चौथे कवि हैं गिरिजा कुमार माथुर, पांचवें हैं रामविलास शर्मा, छठे हैं हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय और जो सातवें कवि हैं वह हैं प्रभाकर माचवे। तो कुल मिलाकर ये सात कवि तार सप्तक के कवि हैं। अगला क्वेश्चन है, तार सप्तक का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? आपको बताना है कि जो तार सप्तक था इसका प्रकाशन किस वर्ष हुआ था। ऑप्शन है उन्नीस सौ तैंतालीस, उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस और उन्नीस सौ छियालीस। राइट आंसर बताना है क्या होगा। तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है, तार सप्तक का प्रकाशन उन्नीस सौ तैंतालीस में हुआ था। जो तार सप्तक था इसका प्रकाशन उन्नीस सौ तैंतालीस में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, वन वनवेला वन वेला निम्न में से किसकी रचना है? आपको बताना है जो वनवेला रचना है ये किसकी रचना है। ऑप्शन है नरेश मेहता, सूर्यकांत त्रिपाठी, सुमित्रा नंदन पंत और विष्णु प्रभाकर।
तो बताइए कि राइट आंसर क्या होगा इसके लिए। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। वनवेला रचना सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचना है। अगला क्वेश्चन है, चंद्रलोक के रचयिता कौन है? चंद्रलोक के रचयिता कौन है? जयदेश, जयदेव पीयूषवर्ण, दीक्षित, सूदन या रुद्रभट्ट। राइट आंसर बताना है इसके लिए क्या होगा right answer. Option A Jaydev Piyushvarna जो हैं चंद्रलोक के रचयिता हैं। ऑप्शन ए इसके लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रबोध चंद्रोदय किसकी रचना है? प्रबोध चंद्रोदय किसकी रचना है? ऑप्शन है मधुसूदन, दीनदयाल गिरी, जसवंत सिंह और कवि वृंद। प्रबोध चंद्रोदय की रचयिता का नाम बताना है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, जसवंत सिंह की रचना है प्रबोध चंद्रोदय। ऑप्शन सी इसके लिए राइट आंसर है, प्रबोध चंद्रोदय जसवंत सिंह की रचना है। अगला क्वेश्चन है, छंद माला के रचयिता निम्न में कौन है? आ, ये छंद, ये है छंद, छंदमाल, ठीक है, ये है छंद माल। छंदमाल के रचयिता कौन है? तो छंदमाल के रचयिता का नाम बताना है आपको कौन है। कवि दूल्हा है, दूल्हा है, दूल्हा है, मतीराम है, केशव है या फिर नंददास हैं। छंदमाल के रचयिता का नाम बताना है कि छंदमाल किसकी रचना है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, केशवदास इसके रचयिता हैं छंदमाल के। जो छंदमाल रचना है यह रचना है केशवदास की। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी का कौन सा प्रेमाख्यानक कवि एक आंख से काना था? हिंदी का ऐसा प्रेमाख्यानक कवि बताना है जो कि एक आंख से काना था। ईश्वरदास, मलिक मोहम्मद जायसी, अब्दुल रहमान या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर बताइए कि क्या होगा। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, मलिक मोहम्मद जायसी। अगला क्वेश्चन है, कपिल का पेड़, कपिल का पेड़ किसकी रचना है? राजेश जोशी, हिमांशु जोशी, शेखर जोशी या इनमें से कोई नहीं। कपिल का पेड़।
इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन ए, राजेश जोशी। यह रचना राजेश जोशी की रचना है, कपिल का पेड़, ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पतलून पहना बादल, यहाँ पर पतलून है, ये न है, ठीक है। क्वेश्चन है, पतलून पहना बादल किसकी रचना है? हिमांशु जोशी, शेखर जोशी, अनूप शर्मा या फिर Rajesh Joshi. Right answer option D है, राजेश जोशी की रचना है पतलून पहना बादल। पतलून पहला पहना बादल जो रचना है यह है राजेश जोशी की रचना। अगला क्वेश्चन है, बहुत फैलाया धर्म बढ़ाया छुआछूत का कर्म किसकी पंक्ति है? यह पंक्तियाँ बतानी है किसकी हैं कि बहुत फैलाया धर्म बढ़ाया छुआछूत का कर्म, यह पंक्तियाँ किसकी हैं? ऑप्शन दिए गए हैं प्रताप नारायण मिश्र, तुलसीदास, भारतेंदु हरिश्चंद्र, केदारनाथ अग्रवाल। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है, भारतेंदु हरिश्चंद्र की यह पंक्तियाँ हैं। बहुत फैलाया धर्म बढ़ाया छुआछूत का कर्म, यह पंक्तियाँ भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की पंक्तियाँ हैं। अगला क्वेश्चन है, काली आंधी रचना की जो पृष्ठभूमि थी उसमें किसका वर्णन मिलता है? इसकी पृष्ठभूमि में किसका वर्णन किया गया है काली आंधी रचना की? ऑप्शन है भारत चीन युद्ध, आपातकाल, भारत पाकिस्तान विभाजन या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर बताइए क्या होगा? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी, आपातकाल। काली आंधी जो रचना है इसमें आपातकाल का वर्णन है और यह रचना है कमलेश्वर की। कमलेश्वर द्वारा लिखा गया यह उपन्यास है, उपन्यास विधा की रचना है। काफ़ी प्रसिद्ध उपन्यास है कमलेश्वर का काली आंधी और इस उपन्यास में आपातकाल के समय का वर्णन मिला है, जब इंदिरा वर्णन मिलता है जब इंदिरा गांधी के समय में, जब इंदिरा गांधी के समय में आपातकाल लगा था तो उस समय का इसमें वर्णन मिलता है। अगला क्वेश्चन है, जयदोल कहानी किसके द्वारा लिखी गई है? जयदोल एक कहानी विधा की रचना है और किसने यह लिखी है बताना है। हीरानंद वात्स्यायन, अनूप शर्मा, धर्मवीर भारती या केदारनाथ अग्रवाल। जयदोल कहानी के लेखक का नाम बताना है। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी, केदारनाथ अग्रवाल।
तो जयदोल कहानी, इसमें जो आंसर है गलत टाइप हुआ है। जयदोल कहानी केदारनाथ अग्रवाल जी की नहीं है, यह है हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की कहानी। ठीक है, तो ट्वेल्व वाले के लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है, हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की कहानी है जयदोल। जयदोल कहानी हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की कहानी है। अगला क्वेश्चन है, शेखर एक जीवनी का प्रथम भाग का नाम क्या था? देखिए, शेखर एक जीवनी जो रचना है इसके दो भाग प्रकाशित हुए थे, प्रथम भाग और द्वितीय भाग, और इन दोनों भागों का अलग अलग नाम था और जो दोनों मिलाकर है तो शेखर एक जीवनी नाम से प्रकाशित हुई, लेकिन इसका प्रथम भाग किसी अन्य नाम से और द्वितीय भाग अन्य नाम से प्रकाशित हुआ था। तो उस प्रथम भाग का नाम बताना है कि शेखर एक जीवनी जो रचना है इसके प्रथम भाग का नाम क्या है, और शेखर एक जीवनी इम्पोर्टेंट रचना है। तो आपको यह भी बताना है कि आपको कमेंट में यह लिखना है कि शेखर एक जीवनी यह रचना किसकी है। ठीक है, और इसके प्रथम भाग का नाम देखते हैं कि क्या है इसका प्रथम भाग। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है उत्थान। शेखर एक जीवनी का जो प्रथम भाग था वो उत्थान के नाम से प्रकाशित हुआ था। अगला क्वेश्चन है, आत्मनेपद की विधा क्या है? आत्मनेपद, आत्मनेपद किस विधा की रचना है बताना है आपको। उपन्यास है, निबंध है, कहानी है या नाटक है? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी, निबंध विधा की रचना है आत्मनेपद। ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है, आत्मनेपद निबंध विधा की रचना है। अगला क्वेश्चन है, कजाकी, कजाकी कहानी किसके द्वारा लिखी गई है? कजाकी ये कहानी विधा की रचना है कजाकी, और ये किसने लिखी गई, लिखी है बताना है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने, सुदर्शन अग्रवाल ने, प्रेमचंद्र ने या फिर यशपाल ने। तो राइट आंसर बताइए कि क्या होगा इसके लिए। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन सी प्रेमचंद्र। कजाकी जो कहानी विधा की रचना है यह प्रेमचंद्र की रचना है, प्रेमचंद्र ने लिखी है। अगला क्वेश्चन है, एक रात कहानी के लेखक निम्न में से कौन है? एक रात कहानी के लेखक बताने हैं कि किसके द्वारा एक रात कहानी लिखी गई है। ऑप्शन है यशपाल, जैनेन्द्र, मुक्तिबोध, नागार्जुन। राइट आंसर बताइए। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी जैनेन्द्र। एक रात जो कहानी है, एक रात जो कहानी है इसके लेखक हैं जैनेन्द्र, तो ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हरिशंकर परसाई ने जबलपुर से किस पत्रिका का संपादन किया था? हरिशंकर परसाई प्रसिद्ध व्यंग्य लेखक हैं। ठीक है, ये किस रूप से किस रूप में जाने जाते हैं? व्यंग्य लेखक के रूप में जाने जाते हैं। तो इन्होंने जबलपुर से किस पत्रिका का संपादन किया यह बताना है। ऑप्शन में है हंस, सरस्वती, हिंदू मंच या फिर वसुधा। राइट आंसर बताइए।
तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है वसुधा। हरिशंकर परसाई ने जगलपुर जबलपुर से वसुधा पत्रिका का संपादन किया था। अगला क्वेश्चन है, ग्राम कहानी किसके द्वारा लिखी गई है? ग्राम एक प्रसिद्ध कहानी है और इसके लेखक का नाम बताना है आपको। क्वेश्चन इस प्रकार भी हो सकता है कि जो ग्राम है किस विधा की रचना है। कभी-कभी रचनाओं की विधाएँ भी पूछ ली जाती हैं, तो किस विधा की रचना है, तो यह ग्राम कहानी विधा की रचना है और किसने यह लिखी है बताना है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है, जयशंकर प्रसाद द्वारा ग्राम कहानी लिखी गई है। ऑप्शन ए इसके लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि हिरोशिमा किस विधा की रचना है? जो हिरोशिमा रचना है इसकी विधा बतानी है कि नाटक है, कहानी है, कविता है या फिर उपन्यास है। हिरोशिमा किस विधा की रचना है? इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, यह जो एक कविता विधा की रचना है हिरोशिमा। ऑप्शन सी इसके लिए राइट आंसर है, हिरोशिमा कविता विधा की रचना है। अगला क्वेश्चन है, बादल को घिरते देखा रचना के लेखक कौन हैं? बादल को घिरते देखा रचना के लेखक कौन हैं? ऑप्शन है केदारनाथ अग्रवाल, नागार्जुन, सियाराम शरण गुप्त, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। बादल को घिरते देखा, तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन बी है नागार्जुन। बादल को घिरते देखा यह रचना नागार्जुन की है। ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, दो चिड़ियाँ कहानी किसके द्वारा लिखी गई कहानी है? जो दो चिड़ियाँ कहानी है यह किसके द्वारा लिखी गई कहानी है? राइट आंसर बताना है इसके लिए, और इसका जो राइट आंसर है वह ऑप्शन डी है जैनेन्द्र। दो चिड़िया जो कहानी है यह जैनेन्द्र के द्वारा लिखी गई कहानी है। ऑप्शन डी इसके लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती कविता किसके द्वारा लिखी गई है? कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती यह कविता किसके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन है सोहनलाल द्विवेदी, मंगलेश डबराल, हरिवंश राय बच्चन, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है सोहनलाल द्विवेदी की यह कविता है, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। देखिए आपको इसका आंसर कहीं पर हरिवंश राय बच्चन भी मिलेगा, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, लेकिन इसका आंसर हरिवंश राय बच्चन सही नहीं है, सोहनलाल द्विवेदी ही इसका आंसर है। इस पर शोध भी की जा चुकी है और ये मूलतः जो रचना है ये हरिवंश राय बच्चन की नहीं बल्कि सोहनलाल द्विवेदी जी की रचना पाई गई है।
आपको अगर इसके बारे में अधिक जानकारी एकत्रित करनी है तो आप इसके लिए सर्च भी कर सकते हैं। तो अधिकतर जो शोध किए गए हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी कन्फ्यूज़न था कि हरिवंश राय बच्चन की भी मानी जाती थी ये कविता और सोहनलाल जबकि ये कविता जो है मूल रूप से सोहनलाल द्विवेदी जी की ही रचना है, ठीक है, हरिवंश राय बच्चन की नहीं है, तो आप इसे देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, समानांतर कहानी का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? समानांतर कहानी का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन है उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ बहत्तर में या फिर उन्नीस सौ उन्यासी में। राइट आंसर बताना है कि कब हुआ था समानांतर कहानी का प्रारंभ। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, उन्नीस सौ बहत्तर में समानांतर कहानी का प्रारंभ हुआ था। अगला क्वेश्चन है, प्रेम द्वादशी तथा प्रेम पचीसी रचना के रचनाकार कौन हैं? प्रेम द्वादशी और प्रेम पचीसी के रचनाकार रामधारी सिंह दिनकर, जैनेन्द्र, प्रेमचंद्र या भारतेंदु हरिश्चंद्र। राइट आंसर है ऑप्शन सी, प्रेमचंद्र की रचना है प्रेम द्वादशी और प्रेम पच्चीसी प्रेमचंद्र की रचनाएं हैं। अगला क्वेश्चन है, इतिहास के आंसू निम्न में से किसकी रचना है? इतिहास के आंसू यह रचना किसकी है? रामधारी सिंह दिनकर, बच्चन सिंह, राजकमल चौधरी या मोहन राकेश? राइट आंसर बताना है इसके लिए इतिहास के आंसू। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है, रामधारी सिंह दिनकर जी की रचना है इतिहास के आंसू, रामधारी सिंह दिनकर जी की रचना है। ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जड़ की बात निबंध किसने लिखा? जड़ की बात यह रचना किस विधा की है? यह रचना है निबंध विधा की, ठीक है, निबंध विधा की रचना है और किसके द्वारा लिखी गई है? यशपाल, मुक्तिबोध, बच्चन सिंह या जैनेन्द्र। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है, जैनेन्द्र की रचना है जड़ की बात, जो कि निबंध विधा की रचना है और लिखी गई है जैनेन्द्र के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा के आजीवन अध्यक्ष थे। दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा जो बनी थी उसके आजीवन अध्यक्ष कौन रहे? पुरुषोत्तम दास टंडन, जमनालाल बजाज, श्रीनिवास अयंगर या महात्मा गांधी। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है, महात्मा गांधी रहे थे। अगला क्वेश्चन है, मास्टर साहब मास्टर साहब कहानी किसके द्वारा लिखी गई रचना है? मास्टर साहब कहानी विधा की रचना है और यह किसने लिखी है बताना है। ऑप्शन है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, जैनेन्द्र, सुभद्रा कुमारी चौहान, कमलेश्वर।
राइट आंसर है ऑप्शन बी जैनेन्द्र। मास्टर साहब जो कहानी है यह जैनेन्द्र के द्वारा लिखी गई है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, शेखर एक जीवनी के सेकंड भाग का नाम यानी कि द्वितीय भाग का नाम, जैसा कि पहला ही क्वेश्चन आ चुका है जिसमें मैंने आपको बताया था इसका प्रकाशन दो भागों में हुआ था, प्रथम भाग और द्वितीय भाग। प्रथम भाग का नाम क्या पड़ा था? उत्थान। अब द्वितीय भाग का नाम बताना है कि दूसरा भाग क्या था। ऑप्शन है संघर्ष, वीणा, सेवा या फिर दौड़। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है संघर्ष। शेखर एक जीवनी का जो दूसरा भाग था वह संघर्ष नाम से प्रकाशित हुआ था। अगला क्वेश्चन है, लक्ष्मी किस विधा की रचना है? लक्ष्मी किस विधा की रचना है? लक्ष्मी एक रचना का नाम है। लक्ष्मी जो है एक रचना का नाम है, आपको इसकी विधा बतानी है। नाटक, कहानी, उपन्यास या आत्मकथा। राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन सी उपन्यास। यह उपन्यास विधा की रचना है लक्ष्मी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है? व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण बताना है। ऑप्शन है अध्यापक, भारत, किताब या फिर लेखक। तो राइट आंसर क्या होगा इसके लिए? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी भारत। भारत जो है यह एक व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। व्यक्तिवाचक क्या संज्ञा क्या होती है? जब किसी विशेष व्यक्ति का नाम लिया जाता है तो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है, जबकि जो अध्यापक है, किताब है और लेखक है, ये जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक विशेषण का उदाहरण नहीं है? विशेषण का उदाहरण नहीं है। ऑप्शन है चार, लंबी, पुराना या व्यक्ति। कौन है जो कि विशेषण का उदाहरण नहीं है? इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है व्यक्ति। व्यक्ति जो है वह विशेषण का उदाहरण नहीं है। व्यक्ति क्या है? एक संज्ञा है, ठीक है। व्यक्ति जो है वह क्या है? संज्ञा है। इसके अतिरिक्त चार ये विशेषण है, लंबी भी विशेषण का उदाहरण हो सकता है और पुराना भी। देखिए चार कैसे हो सकता है कि हमने चार व्यक्ति देखे, व्यक्ति, व्यक्ति क्या हो गया? संज्ञा। और व्यक्ति कितने हैं? चार। चार क्या होगी? उसकी विशेषता होगी, विशेषण के अंतर्गत आ जाएगा। लंबी, जैसे कि वह लंबी है या रस्सी लंबी है, किसी चीज़ के लिए हमने जब संज्ञा के आगे लंबी शब्द लगाया कि रस्सी लंबी है या वह लड़की लंबी है, तो यह लंबी क्या है? इसकी विशेषता बता रहा है कि वो किस प्रकार की है, ठीक है। और पुराना, पुराना कैसे हो गया कि यह कोट पुराना है, यह गाड़ी पुरानी है, तो जो हम संज्ञा बता रहे हैं कोट वस्तु है जो संज्ञा है, या गाड़ी एक वस्तु है, ठीक है, जो कि संज्ञा का उदाहरण है तो वो कैसा है? पुराना है। उसकी विशेषता बता रहा है कि वो पुराना है तो वो क्या गया? विशेषण हो गया, यह भी विशेषण, यह भी विशेषण। तो अब आपका जो व्यक्ति रह गया, ये क्या है? विशेषण का उदाहरण नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा आसन्न भूतकाल का उदाहरण है? इनमें से कौन सा है जो कि आसन्न भूतकाल का उदाहरण है? ऑप्शन में है ए, राम अभी आया है, मोहन गया, वह मेरे घर आया था, माया सो रही थी। तो आसन्न भूतकाल का उदाहरण बताना है। आसन्न भूतकाल है होता है जो अभी अभी हुआ, ठीक है। तो यह यहाँ पर आपका था होगा, राम अभी आया था। तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, राम अभी आया था। अभी आया था मतलब जो कि अभी अभी जो क्रिया हुई थी उसको हम आसन्न भूतकाल के अंतर्गत रखते हैं। तो ये था है यहाँ पर, जो कि है हो गया है, ठीक है, ये था है। तो जो क्रिया अभी अभी हो रही होती है, अभी अभी हुई होती है, उसे हम क्या कहते हैं? आसन्न भूतकाल के अंतर्गत रखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा एक अंक का समानार्थी शब्द नहीं है? अब एक आपको दिया गया है शब्द है अंक, इसका समानार्थी जो नहीं है, समानार्थी मतलब जिस कोई तीन ऐसे होंगे जिनका अर्थ एक ही होगा, यानी कि अंक के वो तीनों अर्थ बनते होंगे और एक होगा जो उसका अर्थ नहीं बनता होगा। तो जो नहीं बनता है वो आपको बताना है। पहला है क्रमांक, छाप, क्रोड या कोपल। जो नहीं है वो बताना है, तो बताइए कि क्या इसका आंसर होगा। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी कोम्पल। कोम्पल जो है यह अंक का समानार्थी नहीं होता है। बाकी अंक का मतलब क्रमांक भी होता है, अंक का मतलब छाप भी होता है, अंक का मतलब क्रोड, क्रोड का मतलब है गोद, ठीक है, क्रोड का मतलब क्या है? गोद। तो अंक का मतलब गोद यानी कि क्रोड भी होता है। कोम्पल नहीं होता है, कोम्पल होता है किसका? कली का या फिर अंकुर जो हम बोलते हैं, अंकुर का, उसका पर्याय होता है कोम्पल। तो इस प्रकार ये तीनों अंक के पर्याय हैं या समानार्थी हैं। जो कोम्पल है वह कली का पर्याय होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अंगूठी का पर्याय है? अंगूठी का पर्याय जो है वो बताना है। मुद्रा है, अंगीकार है, उपांश है या अंकवा है? तो इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन ए मुद्रा। जो अंगूठी है इसका पर्याय होता है मुद्रा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा एक शब्द तत्सम शब्द नहीं है? जो कि तत्सम नहीं नहीं है वो बताना है। अंगरक्षक, अर्धपूरक, अनूठा या अमृत, कौन सा है जो इसमें तत्सम नहीं है?
इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन सी, अनूठा। अनूठा जो शब्द है यह तत्सम नहीं है, यह तद्भव शब्द है। इसके अतिरिक्त अंगरक्षक तत्सम है, अर्धपूरक भी तत्सम है और अमृत भी तत्सम शब्द है। तो इसी के साथ आज की क्लास हमारी यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। अगर आपको क्वेश्चन यूजफुल लगे हों तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। धन्यवाद।